नमस्कार। NIOS द्वारा संचालित योग शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम में आपका स्वागत है। इस कार्यक्रम के माध्यम से योग का प्रचार प्रसार हो और योग शिक्षक तैयार किए जाएं, ये योजना है। इसी क्रम में हम महर्षि पतंजलि के अष्टांग योग पर चर्चा करेंगे। अष्टांग योग में आठ अंग महर्षि पतंजलि द्वारा साधना के लिए बताए गए हैं। वो हैं यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि। पहला अंग यम कहलाता है। यम हमारे जीवन में आने वाले वो महत्वपूर्ण नियम हैं जिनको अपना करके हम सामाजिक सुव्यवस्था स्थापित कर सकते हैं। और सबसे पहले यहाँ सामाजिक व्यवस्था को महत्व दिया गया है, जिनमें पांच हैं: अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह। यम हमें सामाजिक समावेश के लिए तैयार करते हैं। हम समाज में किस तरह से रहें, किस तरह से समाज की व्यवस्था ठीक ढंग से चलती रहे, इसके लिए ये पांच गुणों को धारण करने की बात की गई है। जब पहला अहिंसा है। हिंसा किसी भी प्राणी को किसी भी प्रकार से कष्ट पहुंचाना हिंसा कहलाता है। और किसी भी प्राणी को शर, शरीर से, मन से, वचन से किसी भी प्रकार से हम कष्ट ना पहुंचाएं तो ये अहिंसा कहलाता है। अहिंसा का पालन करने से समाज में परस्पर प्रेम और सद्भाव का वातावरण बनता है। उसका कोई शत्रु नहीं होता। महर्षि पतंजलि कहते हैं, अहिंसा प्रतिष्ठायाम तत्सन्निधौ वैर त्याग। जिसमें अहिंसा का भाव प्रतिष्ठित हो जाता है उस प्राणी का कोई भी वैरी नहीं होता। आश्रमों में जो हम प्राचीन ग्रंथों में पढ़ते हैं, वर्णन आता है कि कहलाने एकत वसत अही मयूर मृगबाग। सांप और मोर स्वाभाविक दुश्मन है।
शेर और मृग स्वाभाविक दुश्मन है, लेकिन ऐसा वातावरण निर्मित हो जाता है कि वहाँ स्वाभाविक वैर को छोड़कर ये सब प्राणी इकट्ठे रहते हैं। ये अहिंसा का प्रभाव है। इसलिए अहिंसा जिस व्यक्ति में प्रतिष्ठापित हो जाती है, उसके संपर्क में आने वाला कोई भी व्यक्ति हिंसक भाव से मुक्त हो जाता है। और यदि हमने इसका पालन किया और अहिंसा प्रतिष्ठित हुई तो समाज में कोई भी किसी का वैरी नहीं होगा। दूसरा सत्य कहलाता है। हमारा जो राष्ट्रीय उद्घोष है, सत्यमेव जयते, ये इस बात को प्रमाणित करता है कि हमारा जो समाज है वो सत्य पर आधारित समाज है। हम यदि सत्य का पालन करेंगे तो हमारा कोई कार्य खराब नहीं होगा, क्योंकि ये महर्षि कहते हैं सत्य प्रतिष्ठायाम सर्वक्रिया फलाश्रितम, हर काम फल देने वाला होगा, सफल होगा। हम सत्य का प्रयोग इसलिए नहीं करते कि हमारा काम खराब ना हो जाए, लेकिन महर्षि कहते हैं सत्य का पालन करने वाले का कोई कार्य बिगड़ता नहीं है। ऐसे ही हिंसा भी हम ये सोचकर करते हैं कि हमने नहीं की तो ये दूसरा हमें हमें हिंसा करेगा, लेकिन अहिंसा प्रतिष्ठित होने पर उसका कोई शत्रु रहेगा नहीं तो हिंसा कैसे होगी। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम इन भावों को धारण करें। तीसरा अस्तेय, अस्तेय है चोरी न करना। चोरी का भाव हम हमारे मन में कैसे उत्पन्न होता है कि हमारे पास कोई वस्तु नहीं है, उसकी पूर्ति करने के लिए हमारे पास साधन नहीं है, तो हम उसको चुरा लेते हैं और उस अभाव की पूर्ति करने का प्रयास करते हैं। लेकिन देखिए, अस्तेय का पालन करने से अभाव रहता ही नहीं, तो चोरी करने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। कहा है अस्तेय प्रतिष्ठायाम सर्वरत्नोपस्थानम, सब रत्न उपस्थित हो जाते हैं, उसको कोई कमी रहती ही नहीं, तो चोरी की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। लेकिन पहले पालन करें, और पालन करने से सामाजिक व्यवस्था कैसी होगी, जहां न हिंसा होगी, न झूठ होगा, न चोरी होगी, तो देखिए कैसा आदर्श समाज बनेगा। यही तो राम राज्य की कल्पना है।
चौथा कहलाता है ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य इंद्रिय निग्रह है, जो हमारी कामेंद्रिय है, हम उसे अपने नियंत्रण में रखें। आप ये देखिए कि जो भोजन हम करते हैं, उस भोजन से सबसे पहले रस बनता है। और रसाद रक्तम ततो मांसम मांसन मेदः प्रजायते, मेदसो अस्थि ततो मज्जा, मज्जाया शुक्र संभवा। रस से रक्त बनता, रक्त से मांस मांस से मेद मेद से अस्थि अस्थि से मज्जा मज्जा से शुक्र, ये सातवीं धातु बनती है। इस शुक्र से ही बल या ओज की प्राप्ति होती है। जो चेहरे पर चमक दिखाई पड़ती है वो इस ओज के कारण है। आज युवाओं के चेहरे पर भी ओज नहीं दिखाई पड़ता, क्योंकि जो भोजन हम करते हैं उसे ठीक तरह से रस नहीं बनता। जब ठीक तरह से रस नहीं बना तो रक्त नहीं बना तो ओज तक कहाँ पहुंचेगा। इसलिए युवावस्था में ही वार्धक्य के लक्षण दिखाई पड़ने लगते हैं। भोजन का बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। उस सातवीं धातु शुक्र की रक्षा करना ब्रह्मचर्य कहलाता है। अगर उसकी रक्षा की तो ओज बनेगा, अगर रक्षा नहीं की तो वो जो कुछ खाया पिया था सब नष्ट हो गया। इसलिए शुक्र के संरक्षण पर बल दिया गया है और यहाँ तक कह दिया है, मरणम बिंदुपातेन जीवनम बिंदु धारणा। बिंदुपात होना मृत्यु और बिंदु को धारण करना जीवन है। इसलिए बिंदु का, शुक्र का, वीर्य का संरक्षण करना बहुत जरूरी है। और इसी वीर्य के संरक्षण से जो ब्रह्मचर्य की स्थिति आती है तो असीम बल की प्राप्ति होती है। ब्रह्मचर्य प्रतिष्ठायाम वीर्य लाभ, शक्ति, उसकी सामर्थ्य ऐसी हो जाती है जहां हम हनुमान जी की बात करते हैं, भीम की बात करते हैं, जहां भीष्म की बात करते हैं, महर्षि दयानंद की बात करते हैं, वो ब्रह्मचर्य का ही बल है। और ब्रह्मचर्य का बल अपने आप में वो सामर्थ्य रखता है जो कोई भी कार्य करने में समर्थ हो सकता है। आज समाज की दृष्टि से देखिए, समाज में जो अनेक तरह की घटनाएं घट रही हैं ब्रह्मचर्य के अभाव में, यदि ब्रह्मचर्य का पालन करेंगे तो उन सबसे भी समाज बच जाएगा। हमारा जो देश है जिसकी महत्ता आदर्श इसलिए मानी जाती है कि यहाँ के निवासियों का चरित्र उत्तम था, जो उस ब्रह्मचर्य के बल पर ही ऋषियों ने प्राप्त किया था। ये इसलिए भी बहुत महत्वपूर्ण है कि हमारे शारीरिक के साथ साथ मानसिक और बौद्धिक विकास के लिए ब्रह्मचर्य की आवश्यकता है। 25 वर्ष का काल ऋषियों ने ब्रह्मचर्य अवस्था के रूप में बताया है, ब्रह्मचर्य आश्रम कहा है। 25 वर्ष तक हमें ब्रह्मचर्य पूर्वक रह करके जब गृहस्थ आश्रम में प्रविष्ट होंगे तो वो पुष्ट शरीर वाला, पुष्ट शरीर वाले ही, पुष्ट बुद्धि वाले ही बालकों के जन्म का कारण बनेगा। यदि पहले ही शरीर पुष्ट नहीं है तो विभिन्न व्याधियों से ग्रस्त बच्चे उत्पन्न होंगे, इसलिए ब्रह्मचर्य की आवश्यकता है। पांचवा अपरिग्रह का है। परिग्रह कहते हैं इकट्ठा करना, जो मिला इकट्ठा कर लिया, और जब इकट्ठा करेंगे तो किसी के पास ज़्यादा होगा, किसी के कम होगा, कोई अभाव में जिएगा और कोई संभाल नहीं पाएगा। वितरण व्यवस्था समाज में बिगड़ जाएगी और कोई भूखा और कोई धनी होगा। उससे बचने के लिए ऋषियों ने एक सूत्र दिया अपरिग्रह का, अधिक संचय न करना, जितनी आवश्यकता है केवल उतना ही संचय करें। यदि हमारा दो कपड़े में या चार कपड़े में काम चलता है तो पचास कपड़े इकट्ठे ना करें। यदि हमारा एक बोरी अनाज में, दो बोरी अनाज में काम चलता है तो पचास बोरी अनाज इकट्ठा ना करें। जो हर सामग्री, हर सामान के लिए इसी तरह समझना चाहिए। तो हम केवल आवश्यकता के अनुरूप, और आवश्यकता भी ये नहीं कि हम बहुत सारी आवश्यकताएँ अपनी बढ़ा लें, आवश्यकता जो आवश्यक है जीवन के लिए वो आवश्यकता कहलाती है। उस आवश्यकता तक ही सीमित रहे तो समाज में सुव्यवस्था होगी और ऐसी व्यवस्था वाला समाज प्रगति की ओर बढ़ जाएगा। इन यमों का पालन करके हम सामाजिक व्यवस्था को आगे बढ़ाने का काम करते हैं। इसी तरह से नियम कहे गए हैं। नियमों में शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय और ईश्वर प्रणिधान, व्यक्तिगत रूप से हमें इन नियमों का पालन करके अपने सुखद भविष्य का निर्माण करना है। शौच शुद्धि है। हमें शरीर को, मन को, बुद्धि को सबको शुद्ध करना है। शौच दो प्रकार का कहा, शौचम तो दिव्यधम प्रोक्तम, बाह्यम आभ्यंतर तथा एक बाह्य एक आंतरिक। जो बाह्य शुद्धि है वो जल के द्वारा साबुन से शरीर को धो लिया, कपड़े धो लिए, अच्छे वस्त्र पहन लिए, और मन शुद्धि तथा आंतरिक, मन की शुद्धि को आंतरिक कहा। मन और बुद्धि, मन और बुद्धि को शुद्ध करने के लिए मन है सत्येन शुद्धति, सत्य के आचरण से मन शुद्ध होता है, और बुद्धि ज्ञानेन शुद्धति, बुद्धि ज्ञान के द्वारा शुद्ध होती है। तो वहाँ हम सत्य और ज्ञान को अपनाएं तो शारीरिक और मानसिक दोनों प्रकार की शुद्धि हो जाएगी। उस शुद्धि से क्या होगा? शौचात स्वांग जुगुप्सा पर ही न संसर्ग। हम अपने शरीर से निवृत्त होने वाले मलों की ओर जब दृष्टि डालेंगे तो ऐसे ही मल सबके शरीर में है, ये सोच कर के आसक्ति नहीं होगी और अनासक्त भाव से संसार में रहना आ जाएगा, जिससे हम इस संसार के साथ साथ परमात्मा की ओर भी अग्रसर हो जाएंगे। सोच से और क्या होगा? जो हमने आसपास वातावरण में गंदगी पैदा की है, आज हमारे देश में ही ये स्वच्छता अभियान चलाया जा रहा है। क्यों? हम में जागृति ही नहीं आई। बाकी आप बाहर जाएंगे, देखेंगे दूसरे देशों में कहीं सफाई की समस्या नहीं है, कहीं स्वास्थ्य और स्वच्छता के लिए अभियान चलाने की जरूरत नहीं है, जागृति है पहले ही। यहाँ हमने कूड़े के ढेर लगा दिए। माननीय प्रधानमंत्री द्वारा जो स्वच्छता कार्यक्रम चालू किया गया वो इस दिशा में उठाया गया एक कदम है, जबकि हमें सब में ये जागृति आनी चाहिए कि हम स्वच्छ रहें और इस स्वच्छता के माध्यम से जीवन को संरक्षित करके रखें।
शौच के बाद में आता है संतोष। संतोष के अभाव में आज विभिन्न व्याधियों से ग्रस्त हैं, क्योंकि तनाव जन्य व्याधियाँ बहुत सारी हैं। और जब संतुष्टि नहीं होती तो तनाव होता है, उस तनाव से व्याधियाँ होती हैं, उन व्याधियों से हम ग्रस्त रहते हैं तो ठीक तरह से जीवन यापन नहीं कर पाते, सब कुछ होते हुए भी हम दुखी रहते हैं। यदि संतुष्टि आ जाए तो थोड़ा प्राप्त होने के बाद भी हम आनंद में रहेंगे, इसलिए संतोष चाहिए। ये कहा है, सर्पाः पिबन्ति पवनम नहीं दुर्बलास्ते शुष्कैस्तृणै वनगजा बलिनो भवन्ति कंदहि फलै मुनिवरा गमयन्ति कालम संतोष एव पुरुषस्य परम निधानम। सांप वर्षा के दिनों में बिल में चले जाते हैं और महीनों तक कुछ नहीं खाते, लेकिन क्या वो कमजोर हैं? जंगल में हाथी जब पूरा जंगल सूख जाता है गर्मियों में, तब भी सूखे तिनके खा करके जीवित रहते हैं, तो क्या वो कमजोर हैं? मुनि लोग बहुत सारे समय तक जंगल में रहकर केवल कंदमूल फल खा करके गुजारा करते थे, तो क्या वो कमजोर थे? कारण एक ही है कि इन्होंने संतुष्टि को अपना लिया है, इसलिए वो थोड़े में भी गुजारा करके आनंद में रहते हैं। हम अपने जीवन को संतुष्टि दें और जो प्रयास कर मेहनत करके हमें प्राप्त हुआ है उसी में प्रसन्न रहे। संतुष्टि बहुत जरूरी है। इसके बाद में आता है तप। शरीर और इंद्रियों को तप के द्वारा वश में किया जाता है। तप क्या है? जो विभिन्न विपरीत परिस्थितियां हैं उन परिस्थितियों में भी अनुकूलता लाना। सर्दी गर्मी भूख प्यास, गर्मी सर्दी कुछ सताए नहीं, सुख और दुख में एक जैसे बने रहे, ये तप है। और इसका पालन करके हम अपने आप को इतना नियंत्रित कर लेते हैं कि जहाँ जिस भी विपरीत परिस्थिति में हमें रहना हो हम रह सकते हैं। यही जीवन के लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि हमेशा परिस्थितियां अनुकूल नहीं होती। प्रतिकूल परिस्थितियों में भी हम अनुकूल बने रहें। तब के बाद में स्वाध्याय। स्वाध्याय कहा है?
मोक्ष शास्त्राणाम अध्ययनम प्रणव जपोवा। मोक्ष शास्त्रों का अध्ययन करना, जो शास्त्र हमें मोक्ष की ओर ले जाने वाले हैं, उनका अध्ययन करना या ओम का जाप करना, जिससे परमात्मा की ओर अग्रसर हो जाए। स्वाध्याय हम अपने आप को जानने का प्रयास करें। मैं क्या हूँ? अब तक हम ये नहीं समझ पाए। मैं शरीर नहीं हूँ, मैं इंद्रियाँ नहीं हूँ, मैं आत्म तत्व हूँ, इसको जानना। और केवल जानना नहीं, उसको मानना। और केवल मानना तक नहीं, उसको प्रयोग में लाना। ये बहुत ज़रूरी है। ये स्वाध्याय के माध्यम से आता है। और अंतिम नियम कहा है, ईश्वर प्रणिधान। ईश्वर के प्रति समर्पण कर देना। हम इसलिए दुखी रहते हैं कि हम ये सोचते हैं कि ये मैंने किया था और खराब हो गया, इसलिए दुखी हूँ। हम कार्य करने में समर्थ हैं, करें। कर्म करने में स्वतंत्र हैं, करना चाहिए। पूरे प्रयास के बाद भी जो फल मिले उसे स्वीकार कर ले और उसको परमात्मा का प्रसाद मान करके ग्रहण करें। ईश्वर के प्रति समर्पण किया जाना वो इसलिए भी जरूरी है कि जब हम सब जगह से आशा छूट चुकी होती है, तब कोई बड़ा यदि हमें सहारा दे देता है तो अच्छा लगता है और हम उस मार्ग पर आगे फिर प्रयास करते हैं। यहाँ वो सर्वशक्तिमान परमात्मा आपके साथ है, ऐसा मान करके हमने उसके प्रति जब समर्पण कर दिया तो अब निर्भयता आ जाती है, अभयता आ जाती है और हम संसार के युद्ध में जुट जाते हैं बिना ये सोचे कि हम इसमें असफल होंगे। वो प्रामाणिकता केवल ईश्वर में है जो सर्वशक्तिमान कहलाता है और सबका अधिष्ठाता है। इस भाव को धारण करने के बाद हम कोई भी कार्य करें तो उसमें आगे बढ़ जाएँगे और उस परमात्मा का आश्रय हमारे साथ है ऐसा संबल पा करके हम पीछे नहीं हटेंगे, कदम नहीं हटाएँगे और आगे बढ़ते जाएँगे। ये इस जीवन की यात्रा के लिए आवश्यक है। ये यम और नियम, इन दोनों को अपना करके ही हम इस संसार में जहाँ भी जिस भी स्थिति में हैं, वहाँ यदि कर्मरत होंगे तो निश्चित रूप से हम अपने जीवन के उद्देश्य को प्राप्त करने में सफल होंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। आज इन यमों और नियमों के पालन की समाज में अत्यंत महती आवश्यकता है और इन का पालन करने के बाद एक सुखद और अच्छा हम सामंजस्यपूर्ण, सहयोगपूर्ण समाज का निर्माण कर सकते हैं। ये समाज में रहने का उपाय है, ये समाज में रहने का एक विधान है और यम नियमों का पालन करके हम अच्छे समाज का निर्माण करेंगे, ऐसी मुझे आशा है। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ ओम शांति।